सब्सक्राइब दोस्तों तोड़े अपनी चैनल माइंड कोच दे वेच थोड़ा स्वागत है अजगल करांगे इंशेंट हिस्ट्री दी जो अपनी सीरीज चल दी पही है उस दे वेच नेक्स टॉपिक इस तो पहला आपां इंडस वाली सिवलाइजेशन नू कम्प्लीट कर चुके हैं जिस दे वेच आपा थियोरी प्लस MCQ कवर किते हैं फिर उस तो बाद आपा बुद्धिजम दे कॉंसेप्ट नू जड़ा सिगा ओ क्लियर किता और इस दे वेच भी आपा थियोरी प्लस MCQ कवर किते हैं और फिर उस तो बाद आपा जैनिजम नू जड़ा है ओ ड इस topic है मगद, इस मगद नू 16 महाजन पदा दिन आनल भी जाने जन्द है, तो इस topic काफी important है, थोड़ा tough जन्द है, लेकिन फिर भी इस topic नू करना बहुत ज़्यादा important हुन्द है, खास करके P.T.E.T. Master Kader दे फिपरा लई, इस topic बहुत ही ज़्यादा important है, तो बेना देरी 6th century BC तो लेके 4th century BC तक दा, तो इस time period दे विच टोटल 16 महाजन पद आपने अपनो develop कर देने और develop हुन देने, लेकिन इस develop क्यों होए, क्यों होए, उनना दी आपा गल करनी है, लेकिन उस तो पहला आपा इस दे स्रोत देख लिए, कि इस दे स्रोत कीने, मतलब इस दे sources कीने कित्ता आपा नू इनना बारे पता चल दा है, तो देखो सब तो पहला सुत्ता पिड़का, ये तो आनो पता है, बुद्धिजम दे वेच एक भुक कहें, तरी पिड़का दा एक पाट है, सुत्ता पिड़का, तो सुत्ता पिड़का दी अंगुतारा निकायातों आपा छेमी सेंचरी बिसीदे वेच सोला महाजन पतांदा उदे होया उस्तोबाद एक किताब तुसी याद रखनी है अश्ट अध्याई संस्कृत व्याकरन है ठीक है और पननी द्वारा ए रचित है पननी द्वारा ए लिखी गई है और इस्ते वेच भी महाजन पतांदा जिकर किता गया लेकिन इस्ते वेच जो महाजन पतांदा जिकर किता है और नौ महाजन पतांदा जो है वो जिकर किता है तो यह भी चीज़ तुसी जड़ी है और याद रखनी है तो इस दो किताबाँ जिनन तो तुहानू 16 महाजन पदान दी या महाजन पदान दी जानकारी मिल दिये देखो 16 महाजन पदान दे विकास था अगर आपा इतिहासिक पशोकर देखिए कि किमें इस 16 स्टेट महाजन पद डेवेल्प होई तो आपा नूँ पता है कि 6.000 सेंचरी तो पहला ठीक है आइरन दा इस्तमाल नहीं होंदा से या बहुत ही कट होंदा से ठीक है और जो बहुत जादा इस्तमाल हों लगया आइरन दा ओछेमी सदी इसा पूरब दे वेच बहुत जादा आइरन दी वर्तों जड़िया हों लगया वड़े पदर ते आईरेंड दी वर्तों हुन करके की होया कि इस एरिये दे विच डवेल्पमेंट हुनी शुरू होई टूल्स थी ठीक है मतलु जो एग्रिकल्चर दे विच टूल इस्तमाल किते जन्दे से गे उनना विच भी डवेल्पमेंट होनी शुरू होई हत्यारां दे विच भी डवेल्पमेंट होई क्योंकि हुन हत्यार जड़े है और लोहे दे बनने शुरू होगे तो नवे नवे खेती संद जेड़े है वो developed होए ठीक है जिस करके कियो या कि जदो इट टूल्स developed होए तो इनना tools ने की किता उस area अगरी कल्चर नो भी developed किता और जदो ही एक खेती बाड़ी या agriculture developed होया तो लोका ने की किता खेती करन दे नवे टंग विक्सद किते और अगर कोई नमा टंग विक्सद होएगा तो खेती दे सबंद विच घ्यान होना चाहिदा है तो घ्यान होया चाड़ वद लेंदिया परिक्रियावा शुरू होया मतलब जादा फसल जड़ी सेगी ओ आन लागी तो इत्ते की होया के जो एरिया सी काफी deficit होना शुरू हो गया लोका ने अपनी ही एरिये दे वेच घ्याना शुरू करता देखो इस तो पहला की सेगा तुसरी shifting cultivation दह नाम सुने होएगा के अगर कोई किसान ने किसे एरिये दे वेच खेती किती बाद में चो जमीन बहुत ज़दा पक जन्दी सी, मतलब नौर्मल टूल्स दे नाल ओ जमीन नू वही नहीं किता जन्दा सी, जिस करके किसान अगे चला जन्दा सी का, शिफ्ट कर जन्दा सी, तो शिफ्टिंग कर्टिवेशन बोल दे सी, ठीक है, तो इस तरह मतलब ओ शिफ दे नाल ही कर बनाया, तो इस तरह छोटे-छोटे-छोटे-छोटे पहला जड़े है, ओहो, कर बनने शुरू होए, मतलब तुसी कहलो के पहला पेंड बने, पेंड तो बाद कस्वे, और फिर स्टेट बननियां शुरू हो गया, और इनना स्टेट्स नू ही आपा महाजन जड़े सिगे, उनना दा विकास होना शुरू हो गया, अच्छा, जिनना दा लाप किनना ने चक्या, इनना दा लाप चक्या, राज या ने, मतलब ए जो डवेल्पमेंट हो रही है, एदा जो लाप सी, जो ब्राफिट सी गा, एक इनू मिलिया, एक रूलर्स रू मिलिया, क कितना किते हैं, शुरू होगी सिगे, खेती परदान अर्थ विविस्ता ने लोका नू एक थाते इकठे रहन दे ले प्रिरित किता, जिस कार्ण छोटे-छोटे जनपद बने, और बाद विच एही जनपद इकठे हुन दे गए, आते एक वड़े-वड़े महाजन पदा दा उदे हुया, महाजन पद मतलब, तुसी आजदे स्टेट दी इन्हा नू गल कर सक्दें, के आजदी जो स्टेट ड्वेल्प होए, उन्हा नू ही तुसी महाजन पद बोल दी और स्टार्टिंग दे वेचे सोला महाजन पद चेड़े से गे और डवेल्प होई से गे तो सोला महाजन पदां दी आपा हुन गल करनी है जो छेमी सदी इसा पूरब्दे वेचे डवेल्प होई तो इना दे नाम में मैंचन किते हैं तुसे याद नहीं रखने चिन्निक भी नाम याद रखने नहीं होगी अपा पढ़ांगे बट सारे याद रखने जुरूरत नहीं है तो इस सोला महाजन पद केड़े केड़े हैं अंग, मगत, काशी, कौशल, वंजी, मल, वतस, असमत, कूरू, पंचाल, मतस, टेंडी, सुरसैन, अवंती, कंपोस, गंधार ठीक है तो कंपोस इस टोटल सोला महा महाजन पद सी गें, जो उस समय डवेल्प होएं और इनना सोला महाजन पदा दा आपस वेच रिलेशन किस तरह दा से, अगर अपा इथे इस मैप दे विच देखिए तो तो अनुए सारे सारे सोला महाजन पद जेरे हैं ओ देखनों मिलेंगे और उनना दी कैपिटल वी दे तो इस तरह तो तुसी नदी कैपिटल वी उयाद रखनी है तो सोला महाजन पद इनना बारे मैं तौनोंं दास छो किया इननन दे नाम तुसी जेरे है dokument कर लेने लेकिन जिनने important important आप बाद वेच पढ़ने है उनना दे तब कैदा आप राजे भी पढ़ने है तो हुन इनना 16 महाजन पदा दे वेच तुसी दो तरह दा relation याद रखने एक ता इनना दे वेच पुलिटिकली रिलेशन सी मतलब एक राजनीतिक इनना दा जो परबंद सी हो किस तरह दा सीगा ठीक है पुलिटिकल रिलेशन किस तरह दा सी कि डिप्लोमेटिकल रिलेशन सी गे एक स्टेट दे दूसरे स्टेट दे ना तो देखू पहला तापा एदिखांगे कि इना ले वेच जो स्टेट है उस स्टेट लेच जा महाजिन पत लेच उना दाअ अपना प्लिटिकल सिस्टम के था है तो देखो ए जड़े सोडा महाजन पर सी इना दे वेच दो सस्टम जड़े सी पर चला सी याता राजतंतर सी गाँ और जा गंतंतर सी गंतंतर मतलब जाता रिपब्लिक सी गाँ ठीक है और जा जड़ा सी गाँ ओहो राजतंतर सी राजतंतर मतलब राजे दा बेटा ही राजा और गंतंतर दे विच की सिगा कि जो राजा होएगा जो हैड होएगा ओब कैदा पब लिकली चुन कियाएगा मतलब तुसी कहः सकतhew कि एक तरणा रेपब्लिक है गंतंतर है मतलब जुन कियाएगा इत्थे राजा चुनिया जाएगा ठीक है जी तुसी याद रखने हैं ते मैं लिखे है पॉइंट पूरी पूरी डेफिनिशन मैं इस दी दित्ती है और मैं तो अनुए भी दस्या है कि ओ केड़ी 16 महाजनपदां दे विच्चों ओ केड़ी महाजनपद ने जिन्ना दे वेचे राजतंतर पाया जन्द है और कोई इलेक्शन नी हुएगा कोई चुनिया नहीं जाएगा ठीक है डिरेक्टली उसनों गदी मिल जेगी जादतर जो स्टेट है ओ इसे तरह ही राजतंतर दे विच्च बिलीव कर दिया सी और इस दे विच्च कई तरह दियां जड़े से गे ओ महाजनपदां दे ने इस सारी दियां सारीया स्टेटि राज तनतर सी ठीक है इन दे विच्च राजत दाव बेटा ही राजा बन्दा सी अगर गन तनतर द्यकल करिये तो टिर के राजा बनन दे काबल है जो नहीं है बटो राजा बनेंगा। छेम कि वोटिंग होजे के और वोटिंग को उन रीकती नो राजा बनाया जाएगा। और यह तुसी गनतंतर दे जो स्टेट है, जो महाजन पद है यह तुसी याद रखने ने, एकेड़े केड़े ने तो बंजी, मल, कूरू, पंचालते, कंपोज, ए फाइव ऐसे महाजन पद ने, स्टेट ने, जिनना दे वेचे गनतंतर पाया जान दा सी और यह तोडली इंप दूसरा जो रिलेशन देखनू मिल दा है, उस दे वेच भी दो पार्ट से वेच तो आनू ए रिलेशन जिड़ा सी गा, ओ देखनू मिलेगा, ओ केरे केरे हैं, देखो, इना दे वेच एक तो आनू शोशल रिलेशन मिलेगा, और एक आर्मी रिलेशन मिलेगा, मतलब आर्मी जिड़ा है गया वो किसे दूसरे स्टेट ते जिड़ा है गया वो attack करता है गया और इस condition की होएगा हुन आज समझे नाली चीज़ है कि इस condition देविच की होएगा इनना दोना relation करके या इनना दोना task करके work करके एक state एक महाजन पद मर्ज होना शुरू हो गया किसे दूसरे स्टेट देविच किसे दूसरे महाजन पद देविच मर्ज होना शुरू हो गया तो कुन मलाके अपने कोड़े 16 स्टेट सी तो इस 16 स्टेट आपस विच मर्ज होनिया शुरू हो गया और मर्ज हो हो के last ते जो most powerful state तो अनों पूछने हैं कि most powerful state किनियां बचियां जा 6.10 century दे वेच most important powerful state किनियां सी ता ओ चार सी हैं मतलब इना 16 state दे वेच एक दो तरहनदा relation सी मैं अगी जाके दस्ता हैं कि एक दो तरहनदा relation किस तरह कम करदा सी बड़ तुसी इते देखो कि एक जो दो तरहनदा relation सी इना दो तरहनदे relation करके की चीज हो रही सी कि कि एक 16 state आपस वेच मर्ज हो रही हैं सी और एक 16 state आपस वेच चार स्टेट वेच चार महाजन पदा दे वेच मर्ज हो गी हैं सी आई थिंक इस लाइड तो हनू समझ आगी होगी तो अपस चल दे हैं इस तो अगी हुन ए जो मैं तो हनू 16 महाजन पद है उनना दी डेटेल देती हैं अचा इनू समयना इस करके जरूरी है क्योंकि तो हनू न्यूशन पुछलें देने या ओल्ड नें पुछलें देने कि बई 16 महाजन पदा दे वेच ठीक है एक न्यूशन अन आगी है जिमें मकद मकद ओल्ड नीम सी किसे महाजिन पाद दा और इस दा new name तुसी याद रख साग़ दें ठीक है इस दा new name तुसी याद रख साग़गँ अगर यह जो बहार ओला area है ठीक है बहार गया अला aria वो इस दें वीक्छे शामल हुंदे है तो इस दें capital भी याद रखनी है थो इस deja 16 महाजिन पाद दिते ह हैं और उनना दे अज़ दास्त एरिया देक्टा states ए मतालब किस एरियान उस समय उस समय 언गल करीयो तो इस तो ऐ मोगेर अते भागल-पोरारा एरिया तो अणों नो मिलेगा मगद बार्या पगल कर चुके हैं फिर उस तो बाद है काशी काशी और अजदा एरिया बनारस है वतस दी गल करिये तो कुशामबी इस दा एरिया इलाहबाद कौशल दी गल करिये तो श्रावस्ती ठीक है इसनों कुशावस्ती दिन आनल भी जाने जान दा मतलब बेदा बनेंगा और यह पूर्भी उत्तर परदेशाला एरिया तो अनों देखनों मिल दा है सूरा सैन दा जो मतलब कैपिटल है वो मत्रह है पच्छमी उत्तर परदेशाला एरिया पंचाल दी गल करिये तो एकंपाल्या ठीक है और यह पच्छमी उत्तर परदेशाला एरि है टेंदी है टेंदी दी गल करिए तो सोधी वती है बुंदेल खंड अला एरिया अवंती दी गल करिए बहुत इंपॉटन्ट है अवंती तो उजेन अला एरिया आजेगा मतों उजेन इसनी कैपिटल और मालवा थे मद परदेश अला एरिया आजेगा गंधार दी गल करिए तो इस दी कैपिटल सी तक्षीला, रावल पिंडी अला एरिया आजेगा, कंपोज दी पूंच और ए रजोरी, ठीक है कशिमीर अला एरिया आजेगा, जित्थे, किस दा जेड़ा सी गा, ओ बर्त हो ऐसी तुसी मेंनों कमेंट करके हैं, दसोंगे कि किनना दा जेड़ा है गा, और बर्त हो ऐसी गा, पुंच जिले देवेज, असमाक दी गल करें, तो पोटाली पोदाना और गुदावरी दे आला एरिया आघा, फिर वज्जी दी गल करें तो विशाली, बहाराला एरिया आज़ा, तो अनु मगद वेच मिलेगा, आज जाला जो बहाराला एरिया, ओ तो फिलाल इनना कुछ याद रखन दी जूरत नहीं है जो most important अगे जाके आपा महाजनपद देखने नहीं जिनना थी थोड़ी हिस्ट्री अपा पढ़नी है बस ओही महाजनपद अगर तुसी याद कर लोंगे तो शफी सेंटर रह जेगा बटी कोश्चन तो अनुक बन देने एक्जाम दे वेच्चे पुछे जान देने में बार-बार कह रहे हैं जो वीडियो तो अडिली बनना ही जा रही है महाजनपदी ये वीडियो तो अडिली master कैड़र पी स्टेट दे लई और जो lecture दा exam होना हिस्ट्री दा ओ देली बहुत बहुत ज़्यादा important है और इस तो इ अगे चलिए अपा तो मैं तो अनूंने एक गल कहके आया कि जो आपा relation देखे उनना relation करके की होया कि जो 16 स्टेट से हिया वो आपस विच मर्ज होया तो आपने खुले चार स्टेट बच लिया है और इस चार स्टेट केड़िया केड़िया उननना दे अपा गल करने है पर ए दस बंद अते एक दूजे दे हमले आदे कारण 16 महाजन पद एक दूजे विचे शामल हुन दे गई और इस तरह आंत विच सिर्फ चार शक्तिशाली महाजन पदां दा जेड़ा सिगा ओ उदे होया हुन इचार शक्तिशाली राज तो आनूं याद रखने पहने पहने केड़े केड़े ने वतस अवंती कोशल अते मगर ठीक है और अपा हुन एह देखांगे कि इस सोला स्टेट मर्ज होके चारांदे विच की में तबदील होई और इनना चारांदे विच भी जो रिलेशन रहा उनना करके ठीक है आखर दे विच सिर्फ अपने कोड़े मगद मगद बचह है तो एक कहानी की है इसने पिछे हिस्ट्री की है बैकड़ॉंड की है स्टोरी की है उसे अपा होन गल जरिया हो करनी है देखो तुछी है समखेलो के आपा होन इस साथ बैकड़ॉंड देख दे पाई है ठीग है जिमें APAP Celsius पहला देखके उस्तो बाद पूरी टेल जड़िया होना पर डिस्कस करनी है तो देखो अगर मैं वतस महाजनपद्दी गल करा तो वतस महाजनपद्दी जो चैपिटल से एसी राजता नी जो इसती सी ओसी कुश्यामबी ठीक है जमना नदी दे तकदा एरिया सीगा और इस वतस राजदा महान राजा सी उदेना ठीक है हुन वतस राजने की किता अवंती देना व्यास सबंद्द काइम किते जिसकान एक काफी शक्तिशाली हो गया मैं तो उनक्या कि इनना दे वेच आपसी मैरिस बंद भी होया कर दे सन तो व्यास सबंद करके एक जो वतस राजसी गा एक काफी शक्तिशाली बनिया पर उद्येना दी मौत तो बाद मरं तो बाद वतस राजदा सी ओ अवंती राजदे वेच मिल जान दा है मतलों कहन दा पाव एक जो चार स्टेटा तो बाद तेन स्टेटा अपने को लेच जां दे handle गए तो वतस राजन है केता अवंती राजदा महरिस कर वाईज अवंती महाजिन्पत टी राज़ता नहीं है उजेन याद रखने और अवंती राज़ता महां राजासी प्रद्योत तो इस प्रद्योत नहीं की किता सें इस उधियन्ण दी डाटर नाल मैरिस किती सें ये तुसे याद रखनें कि उद्येना दी डॉटर नाल मैरिज किती सी, यही कारण है कि जदो उद्येना दी देथ होई, तो इस सारा सामराज इस दी डॉटर दा मिलया, क्योंकि इस दा कोई ब्रदर नहीं सिगा, ठीक है, और इस करके इस सारा सामराज जेड़ा सिगा, ओ किस नूं मिल गया, अवंती मिल गया तो अपट देख दिए कें तो तो देखो आवंतिहीं की क्ना picking वता स्राज देन्हा व्यास्बंद बनाइं अंते प्रद जोतने की जो देगांओ नाम ब्रबश्वर मत्लब प्पर्द इस बहुत सेन में WOW मतलब एक दूज़े दे सबंदी बने, ठीक है, रिलेशन होया, तो एक दूज़े दे साथ देन के लड़ाई दे वेचे, ठीक है, और बाद वेच उद्येना दी देथ भी होगी, तो जदो ही उद्येना दी देथ होई, तो कुछ हिसा दा देहेच दे वेचे नूँ मिलिया इसी अवन्ती नूँ, होन वत्स दे राजे दी देथ हों तो बाद ए वत्स राज, सारे दा सारा के नूँ मिल जानदा है, अवन्ती नूँ मिल जानदा है, तो इस तारह चार स्टेटा तो बाद सिर्फ तेन स्टेटा अपने कुले बच दिया है तेन महाजन पर अपने कुले जड़े है गया हो बच दिया होना पर गल कर दिया है अग्गे देखो ए जो अवंती काफी ज़्यदा पावरफुल हो गया कोकि इस नूँ 30 साथ मिल लेकिन अवंति जदो इनना ज़्वादा शक्तिशालि होया तो इस तो बेचैननी होनी शुरू होई किसनू इसनू बेचैननी शुरू होई मगदनो ठीक है, मगद नो लगया कि भई ए अवंती बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गया है, कि ते ए न होबे कि मेरे ते अटैक कर दे, ठीक है, तो मगद ने की किता, क्यास लगाने शुरू किते, कि कि में अवंती स्टेट नो डफीट करके, अवंती दे राजया नो डफीट करके उनना ते कबजा किता, जा सकता है, तो इस कंडिशन दे विच की होगा है, कि मगद ने इंतजार किता, मगद ने इंतजार किता, किस दा, इस राजय दा मरंदा, प्रद जोत दे मरंदा, क्योंकि प्रद जोत काफी पावरफुल राजा सी, और पावरफुल राजा होन करके, मगद ने इस ते अटैक नहीं किता लेकिन प्रद जोत दे मरंतो बाद जोदो ही प्रद जोत मर्या प्रद जोत दे मरंतो बाद अवंती दे कमजोर शाशक सी गे इस तो बाद दे जो राजे सी ओ वीक राजे सी और इना वीक राजयां दा बेनिफिट चक्या मगद ने और सवंति थे किसने कपज़ा कर लिए मतलब यह जो तेन स्टेट से गया हुन 10 स्टेट तोबाद अपने कोले दोज स्टेट जाडियां से गया हो बाच जादियां तो इस तारह मतलब जानिया है Is state अपस वेचल मर्च जणिंयां हो रही हैं सी थिया खुन उस्तों बाद आगर अपका गल करिए मंगता पर डिटेल की पर ने पर उस तो बाद आपका कोषल दी कल कर दे दय लिए कोष्ल जो महाजन पर से तो इस ती राज़ता निसी और ज़द्धिया और कोष्ल राज़ दा महां राज़ा सी प्रिशन Ыित यह तुसी याद रखना है नाम प्रिशन जीत तो होया की के प्रिशन जीत जिड़ा सीगा यह भी काफी पावरफुल सीगा तो मगद नू लगया कि क्यों ना मैं कौशल राजनू भी डिफीट करके खुद पावरफुल बना तो मगद ने वेट किती के प्रिशन जीत कदो मरत है और जदो मतलब एथे यह नहीं है कि एक ही राजा मगद दा चलता पर है मगद भी अगे continuity दे वेच जा रहे है मगद दे अगले तो अगले राजे आ रहे हैं लेकिन मगद नहीं की किता प्रिशन जीत दे मरंतो बाद इस दे वी कमजोर शाषकां ते अटेक किते और अटेक कर दे कर दे ठीक है इस कौशल राजनू भी अपने राजविच मिला ले है मतलब कौशल राजनू भी डफीट करके अपने राजविच मिला ले है तो मगद दे प्रिशन जीत दे मरंतो बाद कौशल राज दे कम्जोर शाषकां दे हमला करके कौशल नूँ आपने राज विच मिला ले और एक शक्ति शली राज बनजन्द है मतलब दोए तो बाद आपने कोरे एक स्टेट बन जंदी है, और एक स्टेट आपने कोरे बच गी, मघद, मतलब एका आपने कोरे महाजन पस जो बचया, उन मघद बचया, तो इस sli-ड उनी जड़ी है और समझ आगी होएगी, तो एस देखा झी आपने कोले मघद दखा या 16 महाजिन पदा दा पार्ट वन ठीक है पार्ट वन अपर कंप्लीट कर चुकी है ठीक है और पार्ट टू दे विच अपाई देखांगे के ऐसा की सी मगद को ले के ऐसी केड़ी पावर सी मगद को ले कि उसने 16 स्टेट नूँ डफीट करके अपने आपनू डवेल्प किता और तुसी भी सोचो के भी 16 महाजिन पदा नूँ डफीट करन वास्ते है एव जा पावरफुल की सी मगद को ले किमें वो पावरफुल बनेया मगद ठीक है ता जो जो उसने 16 स्टेट नूँ जड़ा सीगा और डफीट करता सीगा तो ए अज दा अपने कोड़े फर्स्ट पार्ट सी मगद दा ए तुसी अच्छी तरह इस नूँ जड़ा है गया कावर कर लेना है मैं छेती ही इस दा जड़ा है गया ओ पार्ट टू लेके आमांगा और पार क्यों